दोस्तों अक्सर अगर आप भी कार लाने की सोच रहें तो स्पेशिपिकिसंस तो जरूर देखते हैं और आपने कभी ने कभी कारूं की स्पेक्स में ये बात भी सुनी होगी कि क्रूज कंट्रोल ये अक्सर आज कल की नई modern कारूं में एक नया फीचर आता है और हमारे लिए सफर में ये कहां काम आता है और कैसे काम करता है मैं आपको दो मिनिट में इस feature के बारे भी complete जानकारी details बता देता हूँ दरसल टेकनोलोजी आए दिन रोजाना अपग्रेड हो रही है और टेकनोलोजी हमें कारू में भी देखने को बल दी है और इसे में से एक तकनीक है कारू की जिसका नाम है cruise control आज कल की आने वाले अदिक्तर कारू में ये feature आता है और आपको बता दू ये feature आपको सबसे ज़्यादा यूज भूलोता है अगर आप long drive उपर जा रहे हो कहीं highways बगरा पर सफर कर रहे हो ना और cruise control feature आपको long drive उपर जाते समय एकसी लेटर को continue काफी समय तक दबाय रखने की ज़रूरत को खत्म कर देता है कहने का मला अगर अपने को कार को स्पीड में आगे चलाते रहना तो जाहिट सी बात है एकसी लेटर दबाय रखना पड़ेगा तो ये थोड़ा सा मुस्किल भरा लगेगा राइट लेकिन cruise control feature आपके इसी समय खत्म कर देता है दरसल cruise control का मतलब ये होता है कि मान लीजे आपकी car highways पर एक बार 80 की speed पर continue चल देए चिका ना या 90 की speed पर continue चल देए 80-90-100 पर चल देए अब आपको accelerator permanently दबाय रखने की ज़रत नहीं है उस speed पर जैसे आप cruise control बटन को दबाऊगे ना तो आपकी car accelerator चोड़ देने के बाद भी उस speed पर constantly चलती रहेगी और यही इस cruise control feature का मुख्य कारी है अच्छा एसे situation में आपके मन में एक doubt आ रहा होगा सवाल आ रहा होगा कि फिर अगर car को धीमा करना है तो फिर क्या करना पड़ेगा तो आपको बता दूँ चाहे cruise control on भी है ना तब भी मान लीजे कोई jump आया या सामने आगे कोई गाड़ी cross कर रही है आपको speed slow करने की ज़रत है तो बेजी जग आप brake प्रेस कर दीजे जैसे आप brake दबाओगे गाड़ी की speed slow हो जाएगी लेकिन जैसे आप brake को वापस release करोगे चोड़ोगे गाड़ी की speed आपकी cruise control की वज़े से वापस 90 तक completely धीरे धीरे चली जाएगी ये कहां इस्तिमाल होता था तो आपको बता दूँ वेबसाइट scienceandbc.com के मताबिक इस cruise control feature का आविसकार mechanical engineer James Watt ने 70 सताबदी में ही सुरू कर दिया था इसका इस्तिमाल सबसे पहले भाप से चलने वाले इंजिनों में किया जाता था जैसे की train वगरा भाप से चलती थी थी ना वहाँ पर भी cruise control काम करता था इससे engine की speed जो है वो steam कम जादा आने की बाद भी एक निश्चित speed में engine चलता रहता था steam वाले engine में इस तरह से काम करता था लेकिन आज हम जिस cruise control का इस्तिमाल करते हैं उसका इज़ाद 1940 में यानि कि 1940 के दसक में हुआ था खेर जब भी हो कुल मिला करके हमारे लिए बहुत काम का फीचर है उमीदे दोस्तों यह informative वीडियो आपको जरूर जानने मिलागा वीडियो को like और share करना चैनल को subscribe करके बेल आइकोन जरूर दबा दे हैं और आपके मन में अगर car के किसी feature से समधी कोई सवाल है तो comment करके जाइ बारत वंट